और शुरुआत करते हैं, खबरों को विस्तार से जान लेते हैं। रूस ने यूक्रेन के निप्रो और पोल्टावा शहर पर मिसाइलों से हमला किया है। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध का आज 39वां दिन है। निप्रो शहर में कम से कम 10 हवाई हमले किए गए हैं। वहीं पोल्टावा की अगर बात करें तो यहाँ के प्रमुख दिमित्रो लुनिन ने बताया कि पोल्टावा शहर को बुरी तरह से निशाना बनाया गया है और इन हमलों में कई इमारतों को नुकसान पहुंचा है। रूस और यूक्रेन के युद्ध से जुड़ी ये बड़ी खबर इस वक्त आपके सामने। रूस ने यूक्रेन के दो बड़े शहरों पर मिसाइलों से हमला किया है। निप्रो और पोल्टावा शहरों पर यह हमला हुआ है और यहां कई इमारतों को भारी नुकसान पहुंचने की भी खबर आ रही है। आज युद्ध का 39वां दिन है। रूस के हमले लगातार तेज हैं और साथ ही इन हवाई हमलों में अब दो और शहर चपेट में आ गए हैं। निप्रो और पोल्टावा शहर से जो ताज़ा जानकारी आ रही है वो ये है कि यहाँ पर रूसी सेना ने हमले किए हैं और कई इमारतों को भारी नुकसान पहुंचा है इन हमलों के चलते। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लगातार दोनों देश आपस में बातचीत भी कर रहे हैं, लेकिन बातचीत का समाधान इस वक्त कोई निकल नहीं पाया है। युद्ध लगातार दोनों देशों के बीच। ये जो ताज़ा तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर हैं, ये हवाई हमले की तस्वीरें हैं और एक मिसाइल से हवा में ही एक हेलीकॉप्टर को उड़ा दिया गया। लेकिन जो ताज़ा हमला हुआ है वो दो शहरों पर बताया जा रहा है। निप्रो और पोल्टावा नाम के इन शहरों पर रूसी हमला हुआ है।
ABP news आपको रखे आगे।